वेल तो hey guys welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल इस वीडियो में बात करने वाले कि Roman Reigns and Brock Lesnar and John Cena को लेकर एक काफी बड़ी इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिली है। तो वेल उस थिंग के ऊपर भी बात करेंगे एंड पॉल हेमन की तरफ से हमें एक काफी बड़ा प्लान जो कि कैंसिल होते हुए दिखाई दे सकता है। तो वेल उसको लेकर भी काफी बड़ी अपडेट देखने को मिला है, सो उस थिंग के ऊपर भी बात करेंगे। एंड सेथ रॉलिंस को भी लेकर काफी इंटरेस्टिंग अपडेट है एंड और भी अच्छी खासी अपडेट्स होने वाली है। तो भाई वीडियो के अंदर तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना एंड जरा भी स्किप मत करना। एंड ऑल्सो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, यहाँ पे तुम्हें हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। Okay so first of all first update की बात कर ले तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है रोंडा राउजी को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जो रोंडा राउजी हैं उनको लेकर अपडेट ये देखने को मिल रही है कि रोंडा राउजी जो हमें WrestleMania 38 के अंदर शार्लेट फ्लेयर को हरा के जो कि ऑफकोर्स हमें यहाँ पे चैंपियन बनते हुए दिखाई देंगी। एंड चैंपियन बनने के बाद तो वो हमें WrestleMania 39 तक यानी कि पूरे एक साल हमें उनका टाइटल रन देखने को मिलेगा जो कि रोंडा राउजी का, यानी कि रोंडा राउजी हमें जो कि WrestleMania 38 में रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप को जीतेंगी एंड वहां से लेकर हमें उनका टाइटल रन WrestleMania 39 तक देखने को मिलेगा। एंड इस बीच में हमें जो कि Becky Lynch and Ronda Rousey के बीच में काफी अच्छी खासी धीरे धीरे फ्यूड को तैयार की जाएगी और एंड में जाकर जो कि हमें रोंडा राउजी वर्सेस जो कि बेकी लिंच का मैच देखने को मिलेगा WrestleMania 39 के अंदर, जो कि ऑफकोर्स काफी इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। एंड ऑल्सो ये भी इंटरेस्टिंग रहेगा देखना कि हमें रोंडा राउजी का पूरा टाइटल रेन कैसा देखने को मिलता है। लेट्स सी वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलेगा। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है Cody रोड्स को लेकर। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे रिपोर्ट्स हमें ये देखने को मिल रहा है एंड ऑल्सो डेव मेल्टजर की तरफ से रिपोर्ट देखने को मिला कि जो Cody रोड्स हैं वो अपने रिटर्न को बैकआउट कर सकते हैं, यानी कि वो हमें रिटर्न करते हुए दिखाई ना दें। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे कहते हुए दिखाई दे रहा है जो कि डेव मेल्टजर। वेल इसके बाद तो हमें सीन रॉस की तरफ से भी अपडेट देखने को मिलता है, जहां पर सीन रॉस का यह कहना था कि Cody रोड्स के आसपास वाले जो कि ऑफकोर्स उनको कह रहे हैं कि बैकआउट कर लें, लेकिन ये जो रूमर्स हमें देखने को मिल रहे हैं ये रूमर्स एक तरीके से हम लोग को बहकाने का तरीका देखने को मिले, क्योंकि इससे तो लगेगा कि हमें Cody रोड्स नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि हमें Cody रोड्स इसके बाद WrestleMania में देखने को मिले, जो कि एक बिगेस्ट सरप्राइज पुल कर सकता है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे प्लान बनाने की कोशिश हो रही है, लेकिन हम लोग सब लोग जानते हैं कि Cody रोड्स का हमें WrestleMania 38 में रिटर्न देखने को मिलेगा। एंड अगर नहीं देखने को मिला, अगर कहीं शेन मैकमैहन देखने को मिल गए तो भाई बहुत ही खतरनाक वाली और गंदी वाली बू देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पे ऑलमोस्ट हम लोग कह सकते हैं कि 90% कंफर्म है कि Cody रोड्स का हमें रिटर्न देखने को मिलेगा ही मिलेगा। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बेली को लेकर। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि रिसेंट के बेली के लाइव स्ट्रीम में जो कि बेली से एक बंदा सवाल पूछते हुए दिखाई देता है, जहां पर बेली का यह कहना था कि उनके रिटर्न को लेकर सवाल पूछते हुए दिखाई देता है, और जहां पर बेली का सिंपली यह कहना था कि ऑफ कोर्स अब मेरा रिटर्न हो ही गया है। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे कहते हुए दिखाई देती है, यानी कि यस उनका अब रिटर्न हो गया है। तो ऐसा कुछ बेली की तरफ से देखने को मिलता है एंड इससे सीधा सीधा हिंट मिल रहा है कि जो बेली है वो हमें WrestleMania 38 के अंदर रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकती है, या फिर इस वीक के अंदर हमें किसी भी शो में देखने को मिल सकती है, चाहे वो रॉ देखने को मिले या फिर स्मैकडाउन में। सो लेट्स सी, वैसे हमें देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है, तो ये हमें देखने को मिल रहा है पॉल हेमन एंड एमजेएफ की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि रिसेंट के इंटरव्यू में जो कि एमजेएफ ने कहा था कि वो पॉल हेमन के साथ अलाइन जरूर होना चाहेंगे, तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे पॉल हेमन का रिप्लाई हमें देखने को मिल चुका है फाइनली एंड जो कि हमें एमएमए हावर के पॉडकास्ट में पॉल हेमन कहते हुए दिखाई देते हैं कि अगर एमजेएफ ऑफकोर्स कभी ना कभी तो पाथ क्रॉस होगा एंड जब डब्ल्यू के अंदर आएंगे एंड उसके बाद अगर जब भी हम दोनों के बीच में पाथ क्रॉस होगा एंड जब भी अगर उनके साथ काम करने का मौका मिलेगा तो ऑफकोर्स पॉल हेमन भी जो कि एमजेएफ के साथ काम करते हुए दिखाई देंगे। वैसे एमजेएफ जो कि इतने खतरनाक वाले हील है एंड ऑल्सो उनके साथ में पॉल हेमन, भाई कितना खतरनाक वाला सीन देखने को मिल जाएगा। ओके सो चलते वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है पॉल हेमन की तरफ से। सो पॉल हेमन जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में द रॉक के रूमर को जो कि कंफर्म करते हुए दिखाई देते हैं एंड जहां पर उनका यह कहना था कि उनको नहीं लगता कि WrestleMania 38 के अंदर द रॉक देखने को मिलेंगे भी। एंड ऑल्सो जो कि पॉल हेमन का यह भी कहना था कि अगर द रॉक जो कि रिटर्न भी कर गए तो अगले तीन सौ चौसठ दिन वो करेंगे क्या, तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे जो कि पॉल हेमन कहते हुए दिखाई देते हैं। यानी कि इनका कहना है कि हमें द रॉक जो कि नहीं देखने को मिलेंगे, ऑफकोर्स तीन सौ चौसठ दिन तो हमें नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हो सकता है कि क्या पता उसके बाद देखने को मिल जाए। सो ओवरऑल ये भी देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन एक तरीके से भाई हम लोग कहें तो भाई पॉल हेमन जो चीजें कह रहे हैं कि हमें जो द रॉक है वो नहीं देखने को मिलेंगे WrestleMania 38 के अंदर एंड ऑल्सो उसके तीन सौ चौसठ दिनों में आके वो क्या करेंगे, तो हो सकता है कि क्या पता हू नोज यहाँ पे ये मना कर रहे हैं, बट हो सकता है कि वन टाइम अपीयरेंस देने के लिए WrestleMania 38 में उनका रिटर्न देखने को मिल सकता है एंड जहां पे Roman Reigns को सरप्राइज करके अटैक करते हुए दिखाई दे सकते हैं। पॉल हेमन तो सीधा मना कर रहे हैं, लेकिन जो चीजें मना की जाती हैं हमने देखा कि डब्ल्यू में वो चीजें हमें होते हुए दिखाई दे जाती हैं। सो लेट्स सी वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलता है। अगर ऐसा कुछ होता है तो भाई काफी ज्यादा बेस्ट इंटरेस्टिंग थिंग रहेगा, लेकिन यहाँ पे पॉल हेमन ने सीधा सीधा मना कर दिया है तो मान भी लेते हैं। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये है निक खान की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि निक खान जो कि हमें काफी इंटरेस्टिंग बात कहते हुए दिखाई देते हैं जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में, एंड जहां पर निक खान का ये कहना था कि जो हम लोग डब्ल्यू के टैलेंट्स जो भी हैं, जितने भी टैलेंट्स हैं, मतलब जो भी हमें टैलेंट्स देखने को मिलते हैं, सबको बराबर का मौका मिलता है, सबको बराबर अपॉर्चुनिटीज मिलती है एंड ऑल्सो सभी का अच्छा खासा बर्ताव देखने को मिलता है। लेकिन अगर वो बंदा सक्सेस ना हो पाए तो वो क्या करें, लेकिन ऑफकोर्स मतलब सबको बराबर का ट्रीटमेंट देखने को मिलता है, सबके लिए बराबर चीजें देखने को मिलती हैं। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे निक खान कहते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि मतलब काफी अच्छी खासी बात हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है।
ओके सो वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की बात करें तो वेल ये हमें देखने को मिल रहा है डब्ल्यू सुपरस्टार के नेम डिसाइड की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे हमें रिपोर्ट्स ये देखने को मिल रही है कि जो डब्ल्यू सुपरस्टार्स हैं, डब्ल्यू जो कि उनका नेम डिसाइड कैसे करती है, तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि डब्ल्यू हमें एक लिस्ट दे देती होगी एंड जहाँ पे सुपरस्टार को चुनना होता होगा कि कौन सा नाम तुमको रखना है, लेकिन ऐसा कुछ थिंग हमें यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। डब्ल्यू यहाँ पे जो कि सुपरस्टार का ओपिनियन देखती है एंड सुपरस्टार जो कि कौन से नाम को रखना चाहता है एंड ऑल्सो उसके नाम के साथ में थोड़ा अपना नाम भी मर्ज कर देती है, और ये थिंग जो कि सुपरस्टार के मर्जी से होता है तो ऑफकोर्स हमें उसके बाद उसका नाम देखने को मिलता है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि केविन स्टीन जो कि केविन ओवेंस का नाम था पहले, एंड उसके बाद डब्ल्यू यहाँ पे सजेस्ट की थी उनको ओवेंस, तो इसके बाद हमें केविन ओवेंस देखने को मिले। तो ये एक तरीके का एग्जाम्पल हम यहाँ पे देख सकते हैं। सो ये इंटरेस्टिंग थिंग जो कि हमें यहाँ पे रिवील होते हुए दिखाई दे रही है। एंड ऑफकोर्स यार कोई भी सुपरस्टार को जो कि जबरदस्ती नाम यहाँ पे डब्ल्यू रखवाती नहीं, उनके साथ डिस्कस करती है, डिस्कस करने के बाद तो जो कंक्लूजन निकलता है उसके बाद वही नाम रखा जाता है। तो ऐसा कुछ थिंग हमें यहाँ पे देखने को मिलता है जो कि ऑफकोर्स काफी अच्छी खासी और काफी इंटरेस्टिंग बात हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि सेथ रॉलिंस को लेकर काफी इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिला है। सो जैसा कि हम लोग को पता है कि सेथ रॉलिंस का एक लैडर मैच देखने को मिला था जहां पे उन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट जीता था एंड उसके बाद तो उनका मैच हमें देखने को मिलने वाला था बिगी के साथ में डे वन पेपर व्यू के अंदर। लेकिन डे वन पेपर व्यू के अंदर हमें क्या देखने को मिला कि एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक सुपरस्टार जो कि घुसते गए एंड फैटल फाइव वे बना दिया। एंड वहां पे जो ओरिजिनल प्लान था वो brock lesnar के लिए नहीं था, वहां पे ओरिजिनल प्लान जो कि सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस के लिए था वो हमें चैंपियनशिप जीतते हुए दिखाई देने वाले थे, लेकिन वहां पे हमें वो सारी चीजें नहीं देखने को मिली। एंड उसके बाद से सेथ रॉलिंस के पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं थी और वो सीधे सीधे हमें खाली देखने को मिल रहे थे, उनके पास कोई अपोनेंट नहीं था WrestleMania के लिए। तो ओवरऑल ये जो सारी स्टोरी लाइन हमें देखने को मिल रही है जो कि सेथ फ्रीकिंग रॉलिंस की, वो एक जेन्युइन स्टोरी लाइन देखने को मिल रही है एंड एंड में जाके WrestleMania के लिए जो कि काफी ज्यादा हमें यहाँ पे इंटरेस्ट बनते हुए दिखाई दिया है इस स्टोरी लाइन को लेकर, जो कि ऑफकोर्स यार ये हमें यहाँ पे रिपोर्ट देखने को मिली है। तो भाई काफ़ी बड़ी थिंग देखने को मिल रही है और काफ़ी अच्छी खासी लॉन्ग टर्म स्टोरी लाइन है, जैसा कि आप सभी लोग को पता ही होगा। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो इस वजह से हमारा जो इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है इस स्टोरी लाइन के लिए बना हुआ है। एंड यहाँ पे देखते हैं अभी हमें WrestleMania 38 के अंदर कौन देखने को मिलेंगे। भाई सेथ रॉलिंस ने तो सबको टीज कर डाला, सबको टीज कर डाला, चाहे वो जॉन सीना हो चाहे वो कोई भी सुपरस्टार हो, यहाँ पे इन्होंने सबको टीज कर डाला। तो let's see वैसे हमें कौन सा सुपरस्टार देखने को मिलेगा, Cody रोड्स देखने को मिलते हैं, सेन मैकमैहन देखने को मिलते हैं या फिर कोई और। एंड ऑफकोर्स चांसेस तो Cody रोड्स के ही हैं। ओके सो चलते हैं वैसे नेक्स्ट वन अपडेट की तरफ। तो वेल ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एंड ये लास्ट वन अपडेट है एंड ये है जॉन सीना को लेकर। सो जॉन सीना जो कि रिसेंट में फोर्ब्स के साथ में काफी इंटरेस्टिंग इंटरव्यू देते हुए दिखाई देते हैं एंड जहां पर उनको Roman Reigns and Brock Lesnar के मैच के बारे में पूछा जाता है एंड जहां पर जॉन सीना का यह कहना था कि वो ये जो मैच होने वाला है टाइटल यूनिफिकेशन का चैंपियन वर्सेस चैंपियन का। सो जॉन सीना बताते हैं कि वो इस मैच को काफी क्लोजली देखने वाले हैं, यानी कि Roman Reigns and Brock Lesnar का जो मैच होगा इसको काफी क्लोजली काफी ध्यान से देखने वाले हैं जो कि जॉन सीना है। एंड जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि Roman Reigns versus John Cena का जो मैच हुआ था समर स्लैम में, उसके बाद हमें जो कि जॉन सीना के ऊपर ब्रॉक लेसनर का अटैक देखने को मिला था। And John Cena of course इस चीज़ को भूले नहीं रहेंगे। तो Roman Reigns versus Brock Lesnar देखने को मिलेगा, उसमें हमें जो कि जॉन सीना काफ़ी क्लोजली देखने वाले हैं। तो ऑफकोर्स भाई जॉन सीना इस चीज़ को याद रखे रहेंगे। लेकिन फिर भी जैसा कि हम लोग को पता है कि जॉन सीना के पास इतना समय नहीं है अभी कि उनका हमें रिटर्न देखने को मिले, लेकिन मे बी हू नोस की वन टाइम अपीयरेंस के लिए हमें जॉन सीना देखने को मिल जाए, ऐसा कुछ हो सकता है। मैं ज़्यादा होप नहीं दे रहा, लेकिन फिर भी अगर जॉन सीना ने इतना कह दिया कि इस मैच को क्लोजली देखने को देखने वाले हैं वो, तो भाई हो सकता है कि मे बी हू नोस, क्या पता हमें कुछ इंटरेस्टिंग देखने को मिल जाए। लेट्स सी वैसे हमें क्या थिंग देखने को मिलेगा, जो भी देखने को मिलेगा ओवरऑल इंटरेस्टिंग रहेगा। सो, वैसे आपका क्या ओपिनियन है इन सारी थिंग्स के ऊपर वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वेल, वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। And also Instagram and Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वेल वहाँ पे जाके जरूर फॉलो भी कर सकते हो। एंड जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, यहाँ पे तुम्हें लेटेस्ट अपडेट्स और इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।